हे गोपाल अब तो संभाल, तेरी गायों का हो रहा बुरा हाल। आई विपदा बड़ी भारी है, चारों ओर फैली महामारी है। अब इस अंधकार से हमें तू ही निकाल, हे गोपाल अब तो संभाल। कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि गौ माता, जिसमें 36 करोड़ देवी देवताओं का वास होता है, उनकी ये हालत होगी। प्रकृति के प्रकोप से कोई नहीं जीत सकता। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Rangilo Jhunjhunu और जो तस्वीरें आप देख रहे हैं ये nawalgarh के ग्राम घोड़ीवारा कला की हैं, जहां लंपी वायरस से मृत गायों का सुरजाराम मूलाराम धाबाई मेमोरियल ट्रस्ट घोड़ीवारा कला के संयोजक राजेश धाबाई द्वारा दाह संस्कार किया गया। संयोजक राजेश धाबाई ने बताया कि गांव में खुले जोहड़ में लंपी वायरस के कारण मृत लगभग 23 गायें पड़ी थी और उनसे आसपास में इतनी बदबू फैल चुकी थी कि आसपास रहने वाले लोगों का जीना मुहाल हो गया था। वहीं उसी ग्राउंड में गांव के बच्चे सुबह एक्सरसाइज के लिए भी वहां जाते थे, तो उनका भी जाना वहां मुश्किल हो गया था। गांव के और ट्रस्ट के द्वारा ये निर्णय लिया गया कि ये जो 23 मृत गायें पड़ी हुई हैं उनका विधि विधान से अंतिम संस्कार किया जाएगा। फिर जेसीबी बुलाई गई, गड्ढा खुदवाया गया और सभी गायों को वहां दफना दिया गया। राजेश धाबाई ने ग्रामीणों से अपील की है कि इस तरीके से मृत गाय माता को खुले में ना डालें। यदि कोई असक्षम है तो वह ट्रस्ट को सूचित करे, उसका विधिवत संस्कार किया जाएगा। दोस्तों, Rangilo Jhunjhunu हमारे सभी दर्शकों से निवेदन करता है कि जिस प्रकार कोरोना काल में मानव जीवन रक्षा हेतु समाज ने अभूतपूर्व योगदान दिया था, उसी प्रकार से अभी गौ माता पर संकट आया है, लंपी वायरस का कष्ट आया है। अतः हमारे आसपास यदि कोई छोटा बछड़ा, गाय, बछिया, बैल, सांड अथवा कोई भी गोवंश दिखता है तो हमें उनकी हर संभव सहायता के प्रयास करने चाहिए। यदि हम स्वयं कुछ न कर सके तो कम से कम गौ सेवकों, गौशालाओं, सरकारी पशु चिकित्सकों आदि को तो सूचित कर ही सकते हैं। तो आगे बढ़िए और गौ सेवा के लिए अपना बेस्ट देने की कोशिश कीजिए।